एक बार फिर से स्वागत है दोस्तों आपका अपने चैनल Sgfoodworld में। मैं लौटी हूँ एक ज़बरदस्त रेसिपी के साथ, bhature ki recipe. सर्दियाँ हो या गर्मियाँ, हर किसी के मुंह में ये गर्मा गर्म bhature देख के मुंह में पानी आ जाता है। देखिए कितने लाजवाब फूले फूले bhature. ये फूले फूले bhature आप घर पे बना सकते हैं बहुत ही आसानी से। इतनी easyrecipe है इसकी, आप सोचेंगे मैंने पहले क्यों नहीं ट्राई किया। घर पे बहुत ही हाइजीन तरीके से क्रिस्पी bhature तैयार हो सकते हैं मिनटों में ही। देखिए कितने क्रिस्पी हैं। इस रेसिपी की शुरुआत करने से पहले आइए दोस्तों Sgfoodworld को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल बटन प्रेस करें ताकि लेटेस्ट recipes की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल पाए। bhature बनाने के लिए आपको लेना है मैदा डेढ़ कप। ये कम से कम तीन से चार लोगों के लिए आसानी से bhature बन जाएंगे इस क्वांटिटी में। दोस्तों अगर आप इसी तरीके से भटूरा बनाना चाहते हैं फूला फूला बिल्कुल बाज़ार जैसा, तो ज़रूर एंड तक मेरी वीडियो को देखें। इसमें बहुत सारे सीक्रेट्स मैं आपके साथ शेयर करूंगी। इन सीक्रेट टिप्स को अगर आप फॉलो करेंगे तो बिल्कुल बाज़ार जैसा फूला फूला भटूरा आपके सामने हाजिर हो जाएगा। तो चलिए इसमें आप बाकी इंग्रेडिएंट्स ऐड करते हैं। एक टीस्पून नमक डालेंगे इसमें। पहला सीक्रेट मैं रिवील करने जा रही हूँ इस bhature बनाने के लिए। तो देखिए मैदा गूंदते समय हमें पानी का यूज़ नहीं करना है, ध्यान रखिए हमें सिर्फ सोडा यूज़ करना है। सारा मैदे का डो जो है हम सोडा की मदद से ही गूंदेंगे। ये सीक्रेट मैं आप ही के साथ शेयर कर रही हूँ दोस्तों। ये bhature बनाने का बहुत ही अच्छा तरीका है। और सोडा वाटर भी आप धीरे धीरे ऐड करें इस डो बनाने के लिए, एक बारी में ऐड ना करें जैसे मैं आपको इस वीडियो में करके दिखा रही हूँ। ज़्यादा पतला डो नहीं होना चाहिए और ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं होना चाहिए। पूरे मैदे को एक साथ इकट्ठा कर लेंगे। जैसे आप आटा गूंदते हैं बिल्कुल उसी तरीके से गूंदना है। पानी एक बारी में ऐड नहीं करते हैं, ऐसे ही सोडा भी एक बारी में ऐड नहीं करना है। डो हमारा बहुत परफेक्टली गूंदा है। जितना भी मैदा बाउल पे लगा था वो इकट्ठा हो चुका है और डो तैयार हो चुका है। अब bhature में क्रिस्पीनेस लाने के लिए दो टीस्पून रिफाइंड ऑयल हम ऐड करेंगे बाउल में और अच्छे से हाथ से इसको पूरे बाउल में फैलाएंगे। एक और बढ़िया सीक्रेट मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। इस bhature के डो को आपको अच्छे से पटकना है ताकि जितने भी बुलबुले हों वो सब निकल जाएं। जितना अच्छे से पटकेंगे उतने अच्छे से ये bhature बनेंगे, बहुत ही क्रिस्पी बनेंगे इससे। देखिए बहुत अच्छे से पटकना है। आप चाहें तो किसी स्लैब पे भी पटक सकते हैं, पर स्लैब साफ़ कर लें पहले।
जितना अच्छे से इसको पटकेंगे उतने अच्छे से bhature बनेंगे, ध्यान रखें इस बात का। थोड़ा सा और ऑयल लगा रही हूँ, बिल्कुल तैयार है। अब एक लोन या ऑयल का कपड़ा लेंगे जो कि इस तरीके से दिखेगा और उसको हल्का सा गीला करके डो को कवर कर देंगे। एक प्लेट से इसे कवर करके कम से कम आधे से एक घंटे के लिए इसे अलग रख देंगे। अब इसकी फिलिंग तैयार कर लेते हैं। कुछ नहीं करना है, इसके लिए पनीर ग्रेट करना है और इसमें डालने हैं मसाले अपने मन मुताबिक अनुसार। मैंने डाला इसमें धनिया पाउडर, नमक और लाल मिर्च। आप डाल सकते हैं गरम मसाला भी, कस्तूरी मेथी, जो चाहें आप इसमें ऐड कर सकते हैं अपने मन मुताबिक। अब bhature को बेलने से पहले अच्छे से बेलन को रिफाइंड ऑयल से ग्रीस कर लेंगे ताकि जो डो है वो चिपके ना, और ऐसे ही आप चकले को भी अच्छे से ग्रीस कर लेंगे रिफाइंड ऑयल से। अब एक घंटे बाद हमारा डो बिल्कुल रेडी है, डो बिल्कुल तैयार है। अब एक बार फिर से इस डो को हम चकले पे अच्छे से पटकेंगे ताकि जो बचे कुचे बबल्स हैं वो भी निकल जाएं और बेलते समय हमें कोई दिक्कत ना आए। जितना ज़्यादा अच्छे से इसको पटकेंगे उतने अच्छे से bhature बनेंगे। bhature बनाते समय एक चीज़ और ध्यान रखें, जो कढ़ाई लें वो फैली हुई हो, जैसे मैं आपको दिखा रही हूँ। और इसमें रिफाइंड ऑयल गरम करने के लिए रख देंगे हाई फ्लेम पे। अब एक छोटी लोई लेंगे जिस साइज़ का आपको भटूरा बनाना है, और हाथ पे रिफाइंड ऑयल लगाएंगे, इसको अच्छे से फैलाएंगे और इसमें जो हमने पनीर की स्टफिंग करनी है वो इसमें डालेंगे। ज़्यादा स्टफिंग नहीं करें, नहीं तो जो स्टफिंग है वो बाहर आ जाएगी और भटूरा अच्छे से फूलेगा नहीं। पनीर की स्टफिंग करने के बाद आपको इसे बंद करना है, जैसे आप पराठों में स्टफिंग करने के बाद बंद करते हैं। बिल्कुल भी कहीं से गैप नहीं आना चाहिए, नहीं तो ये bhature सेकते समय फट जाएंगे। बिल्कुल ऐसे। और उसके बाद रिफाइंड ऑयल लगा के इसे मोड़ देना है। चलिए बेलते हैं। हल्के हाथ से इसे बेलना है आपको, बहुत हल्के हाथ से, और लंबा बेलना है। जितना लंबा बेलेंगे उतना अच्छा भटूरा सिकेगा और कहीं से भी मोटा नहीं होना चाहिए, ये ये ध्यान रखें, नहीं तो बहुत गंदा स्वाद आता है।
देखिए कितनी बढ़िया तरीके से बेला है। आप भी बहुत आसानी से बेल लेंगे, मैं जानती हूँ। एक बार कोशिश करने की देर है। अब इस भटूरे को हम कढ़ाई में डालते हैं। एक बार ऑयल गर्म हो चुका है हाई फ्लेम पर। फ्लेम को लो टू मीडियम कर दें ताकि जो भटूरा है वो अंदर से अच्छे से सिक जाए, जो उसकी फिलिंग है बहुत अच्छे से उसका टेस्ट आए। देखिए कितना बढ़िया गोल्डन कलर आ रहा है, गोल्डन ब्राउन कलर आ रहा है इसका। फ्लेम को अगर आप हाई कर देंगे ना तो भटूरा तो सिक जाएगा पर अंदर से नहीं सिकेगा और कच्चा कच्चा सा स्वाद आएगा इसका। इसलिए फ्लेम को मीडियम पे करेंगे तो ज़्यादा अच्छा है। वाह, मज़ा आ रहा है ना? जितना देखने में आपको मज़ा आ रहा है उससे ज़्यादा मज़ा आपको बनाने में आएगा और उससे ज़्यादा मज़ा आपके घर वालों को खाने में आएगा। गरम गरम फूला फूला भटूरा बिल्कुल बाज़ार जैसा घर पे आसानी से बना सकते हैं अब आप इस रेसिपी के साथ। मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा अपने सजेशंस एंड कमेंट्स कि कैसी लगी आप सबको ये रेसिपी, और अपने दोस्तों के साथ और अपने रिलेटिव्स के साथ ज़रूर शेयर करें इस रेसिपी को ताकि वो भी इस रेसिपी का लुत्फ़ उठा पाएँ। मिलूँगी ऐसी ही और मज़ेदार टेस्टी टेस्टी easyrecipes के साथ। तब तक के लिए good bye, take care, don't forget to like, share and subscribe.